बिनौला खल में पिछले कुछ दिनों से आ रही तेजी बाजार के लिए अब समस्या बनती जा रही है। दरअसल जिससे देश में करोड़ों की संख्या में मौजूद मवेशियों के आहार महँगे हो गए हैं। स्थिति यह है कि देश के मवेशी पालन और दुग्ध उत्पादन किसानों के लिए यह संकेत अच्छा नहीं है, जो सालाना लगभग तेरह दशमलव तीन करोड़ टन दूध का उत्पादन करते हैं। देश में बड़ी संख्या में किसान निजी उपयोग और अतिरिक्त लाभ पाने के लिए खेती के साथ साथ मवेशी पालन करते हैं। इससे दूध और दूध का उत्पादन प्रभावित हो सकता है, क्योंकि मवेशियों के आहार में प्रयोग होने वाले खल में लगभग 80 फीसद का योगदान बिनौला खल का होता है और अब बिनौला खल की कीमतों में जोरदार तेजी देखने को मिल रही है। मिली जानकारी के मुताबिक सरकार ने जिस तरह तेल तिलहनों के वायदा कारोबार पर रोक की समय सीमा को बढ़ाया है, जानकारों का कहना है कि उस दायरे में बिनौला तेल खली को भी लाना चाहिए। कई बड़ी बहुराष्ट्रीय कंपनियों के मलेशिया और अन्य संस्थानों पर तेल प्रसंस्करण संयंत्र है। वायदा कारोबार प्रतिबंध किए जाने के पहले जब आयातक सोयाबीन सीपीओ का आयात करते थे तो ये बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ आयातकों को जिस भाव से तेल बेचती थी, उस खेप के देश में पहुँचने तक वायदा कारोबार में सट्टेबाजों की सहायता से दाम नीचे कर दिए जाते थे। बैंकों में अपनी साख चलाते रहने के लिए आयातकों को नीचे वायदा भाव के हिसाब से मजबूरन अपना माल बेचना पड़ता था और बेचने वाली कंपनी ही यहाँ आयातक से कंडला बंदरगाह पर तेल खरीद लेती थी, जिससे रिफाइन करके बाजार में फिर से बेच दिया जाता था। ऐसी बड़ी कंपनियों का मकसद देश के तेल तिलहन कारोबार पर अपना कब्जा जमाना प्रतीत होता है। इसी वजह से कई आयातकों का बैंक कर्ज डूबा है और बैंकों ने उन्हें नकारात्मक सूची में डाल दिया है। दरअसल देश को आत्मनिर्भरता की ओर ले जाने के लिए जानकारों का कहना है कि वायदा कारोबार पर रोक रखना इस कारण से काफी अहम है। वहीं इंदौर स्थित तेल संगठन सोपा के अध्यक्ष दाविश जैन ने भी बाजार नियामक भारतीय प्रतिभूति एवं विनिमय बोर्ड यानी सेबी द्वारा तेल तिलहन के वायदा कारोबार पर अगले एक साल के लिए प्रतिबंध बढ़ाने के फैसले का स्वागत किया है और इसे तेल उद्योग, किसान और उपभोक्ता के हित में कहा गया है। Bureau report, market times TV.